दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि गूगल पे से आप अपने मोबाइल का रिचार्ज कैसे कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपके मोबाइल का रिचार्ज ख़त्म हो चुका है और गूगल पे से आप अपने किसी भी कंपनी की सिम का मोबाइल रिचार्ज करना चाहते हैं तो आज की इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस बताया गया है, जिससे दोस्तों आप अपने मोबाइल फ़ोन से गूगल पे की सहायता से अपना मोबाइल रिचार्ज बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप भी सीखना चाहते हैं कि गूगल पे से अपने मोबाइल का रिचार्ज कैसे करते हैं तो आज की इस वीडियो को स्टेप बाय स्टेप एंड तक देखते रहिए। तो दोस्तों अगर आप भी गूगल पे से अपने मोबाइल फ़ोन का रिचार्ज करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपके पास गूगल पे एप्लीकेशन होना चाहिए। अगर आपके पास गूगल पे एप्लीकेशन नहीं है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको गूगल पे एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा, तो वहां से क्लिक करके दोस्तों आप अपने मोबाइल फ़ोन में गूगल पे एप्लीकेशन को डाउनलोड या इंस्टॉल कर सकते हैं। इंस्टॉल करने के बाद गूगल पे एप्लीकेशन को ओपन करना है। जैसे ही दोस्तों आप गूगल पे एप्लीकेशन को ओपन करते हैं तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आप जैसा कि देख सकते हैं, यहाँ पर आपको गूगल पे के सभी फीचर्स देखने को मिल जाएंगे। लेकिन दोस्तों अगर आप गूगल पे से मोबाइल रिचार्ज करना चाहते हैं तो यहाँ पर दोस्तों आपको यहाँ पर आप जैसा कि देख सकते हैं, यहाँ पर आपको मोबाइल रिचार्ज का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर जैसे ही दोस्तों आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों आप अपने जिस भी मोबाइल नंबर का रिचार्ज करना चाहते हैं गूगल पे के साथ, तो यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर डालने का ऑप्शन आ जाएगा। आप अपना रिचार्ज करना चाहते हैं, अपने फैमिली मेम्बर का रिचार्ज करना चाहते हैं, उसका नंबर आपको यहाँ पर डाल देना है। अगर आपको मोबाइल नंबर याद नहीं आ रहा है और उसका मोबाइल नंबर आपके मोबाइल फ़ोन में सेव है जिसका आप मोबाइल रिचार्ज करना चाहते हैं, तो यहाँ पर दोस्तों आपको कॉन्टैक्ट लिस्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर क्लिक करके दोस्तों आप उसका मोबाइल नंबर सिलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों हमें मोबाइल नंबर याद है तो हम यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर एंटर कर देते हैं। मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद यहाँ पर आपके सामने आपका मोबाइल नंबर आ जाएगा और दोस्तों यहाँ पर आपके मोबाइल फ़ोन का जो नाम है वो भी आपको देखने को मिल जाएगा। साथ ही दोस्तों यहाँ पर नीचे आपको आपके मोबाइल जो मोबाइल नंबर है उसकी कंपनी क्या है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। अगर दोस्तों आपने कोई सिम पोर्ट करवाया है, किसी एक कंपनी से दूसरी कंपनी में चेंज करवाया है और यहाँ पर ये गलत आ रहा है, तो यहाँ पर इसके ऊपर क्लिक करके आपको अपने मोबाइल फ़ोन कंपनी का नाम यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है, यानी सिम का जो कंपनी है उसे आपको सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपको जियो का ऑप्शन देखने को मिलता है, Airtel, V I, B S N L, M T N L, इस प्रकार के आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो आपका जो सिम है जिस भी कंपनी का है उसे आप सिलेक्ट कर लीजिए। हमारा जियो ही है इसलिए हम जियो रहने देते हैं। उसके बाद दोस्तों नीचे आपको यहाँ पर कंटिन्यू का बटन दिखाई देगा, तो आपको कंटिन्यू वाले बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप कंटिन्यू वाले बटन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपने पिछले जितने भी रिचार्ज किए होंगे उसका हिस्ट्री देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर काफ़ी सारे रिचार्ज किए हुए होंगे।
तो दोस्तों यहाँ पर आपको अब आपके सामने प्लान सिलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाएगा कि आप कौन सा प्लान अपने मोबाइल के लिए, अपने सिम के लिए रिचार्ज करना चाहते हैं अपने मोबाइल नंबर पर। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं सबसे पहले यहाँ पर पॉपुलर प्लान्स देखने को मिल जाएंगे, जो भी जियो के पॉपुलर प्लान्स है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको स्मार्टफोन प्लान देखने को मिल जाएगा, जो भी स्मार्टफोन के लिए प्लान आते हैं वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको डेटा एड ऑन प्लान देखने को मिल जाएगा, जब आप, आपका नेट खत्म हो जाता है तो यहाँ पर आप वो इन प्लान्स का रिचार्ज कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर ईयरली प्लान्स देखने को मिल जाएगा, अगर आप एक साल के लिए रिचार्ज करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको एक साल का प्लान देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको एंटरटेनमेंट का प्लान मिल जाता है, यहाँ पर अगर आप एंटरटेनमेंट वाला प्लान रिचार्ज करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं। जियो भारत का प्लान जो है मिल जाएगा, जियो फ़ोन का प्लान मिल जाएगा, यहाँ पर ISD roaming pack, top up, इस प्रकार के आपको प्लान देखने को मिल जाएंगे। अगर दोस्तों आपको पहले से ही पता है कि आपको कौन से प्लान के साथ रिचार्ज करना है तो यहाँ पर आप अपना अमाउंट डाल सकते हैं कि दो सौ उनतालीस का रिचार्ज करना है, दो सौ उनचास का रिचार्ज करना है। तो अगर आपको प्लान पता है तो आपको यहाँ पर उतने रुपए का अमाउंट, अमाउंट आपको यहाँ पर डाल देना है। जैसे कि दोस्तों हमें एक सौ उनचास रुपये का रिचार्ज करना है। अब दोस्तों इस रिचार्ज की पूरी डिटेल आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर अगर आप इस प्लान के साथ रिचार्ज करते हैं तो इसकी वैलिडिटी आपको 20 दिन की दी जाएगी और दोस्तों डेली आपको यहाँ पर एक जी बी डेटा दिया जाएगा, अनलिमिटेड वॉइस कॉल दिया जाएगा, उसके बाद 100 S M S per day दिया जाएगा। इसकी वैलिडिटी 20 दिन होगी और उसके साथ दोस्तों कुछ कुछ कम्प्लीमेंट्री सब्सक्रिप्शन मिलेगा, जैसे कि Jio apps, Jio TV, Jio cinema, Jio cloud. तो यहाँ पर दोस्तों अगर आप इस प्लान को रिचार्ज करना चाहते हैं तो आपको इसके ऊपर एक बार क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं एक सौ पचास रुपये और नब्बे पैसे हमें यहाँ पर देने होंगे। कन्वीनियंस फ़ी आपको यहाँ पर एक रुपये नब्बे पैसे देने होते हैं। तो आपको करना क्या है, अगर आप इस प्लान के साथ रिचार्ज करना चाहते हैं तो नीचे दोस्तों यहाँ पर आपको बैंक अकाउंट सिलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाएगा कि आप किस बैंक अकाउंट से जो पेमेंट है वो करना चाहते हैं। तो यहाँ पर आप अपना बैंक अकाउंट चेंज भी कर सकते हैं। तो फिलहाल दोस्तों हम इस बैंक अकाउंट से पेमेंट करना चाहते हैं तो इस बैंक अकाउंट को हम सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद दोस्तों नीचे आपको पे वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद अगर आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा तो आपको यहाँ पर not now कर देना है। अब दोस्तों आपके बैंक का जो भी यूपीआई पिन है वो आपको यहाँ पर एंटर कर देनी है। उसके बाद नीचे राइट वाले निशान पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको 2-3 सेकंड या 5 सेकंड तक इंतज़ार करना है और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपका जो रिचार्ज है वो यहाँ पर वेटिंग फॉर कंफर्मेशन के लिए चला जाएगा और 5 से 10 सेकंड के बाद आपका जो रिचार्ज है वो कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे फ़ोन के अंदर मैसेज भी आ चुका है कि हमारा जो रिचार्ज है वो कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद दोस्तों हर एक रिचार्ज पर आपको एक रिवार्ड भी देखने को मिल जा, मिल जाता है, स्क्रैच कार्ड। तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से दोस्तों आपको स्क्रैच भी करना है। तो आपको कुछ इस प्रकार के स्क्रैच कार्ड में कुछ ऑफर भी मिलते हैं, तो इसे आप कंप्लीट करते हैं तो पैसा भी कमा सकते हैं यहाँ से। तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों आप गूगल पे से अपना मोबाइल रिचार्ज कर सकते हैं। मैंने आपको कंप्लीट प्रोसेस बता दिया। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।
साथ ही दोस्तों बगल में एक घंटी बनी हुई आएगी, उसे प्रेस करके ऑल पे सेट कर लीजिए। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। Good bye and take care.